नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी का बड़ा बयान सामने आया है। जी हां, जीतन राम मांझी इस वक्त दिल्ली में हैं और दिल्ली में रहते हुए उन्होंने तेजस्वी यादव के खिलाफ बड़ा बयान दिया है। आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब राघोपुर पहुंचे थे तेजस्वी यादव, उस वक्त मीडिया से बातचीत करते हुए तेजस्वी यादव ने साफ कहा था कि दो से तीन महीने रुक जाइए, बिहार में सरकार गिर जाएगी। जी हां, तेजस्वी के उसी बयान पर जीतन राम मांझी ने बड़ा हमला किया है और साफ साफ कह दिया है कि ये सपने ना देखे तेजस्वी यादव, क्योंकि उनका ये सपना जो है पूरा होने वाला है नहीं, सिरे से खारिज कर दिया है। मांझी ने कहा है कि एन डी ए सरकार पूरे पाँच साल तक चलेगी। जी हाँ, तो जीतन राम मांझी का ये बड़ा बयान सामने आया है। आपको बता दें कि दिल्ली पहुंचे मांझी ने कहा है कि बिहार में एन डी ए पूरी तरह से एकजुट है और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा वी I P N D A के साथ मजबूती से खड़े हैं। मांझी ने लगे हाथों चिराग पासवान पर भी करारा हमला बोला। चिराग पासवान को निशाने पर लेते हुए जीतन राम मांझी ने साफ कह दिया कि उनका कुछ भी नहीं है, जो है उनके पिताजी की विरासत। रामविलास पासवान ने अपने जीवन काल में ही चिराग पासवान को पार्टी का अध्यक्ष बनाया। रामविलास पासवान की जयंती कार्यक्रम पर टिप्पणी करते हुए मांझी ने कहा, केवल जयंती मनाने से ही S C S T Tejashwi Yadav के साथ नहीं जाएगा। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव आने वाले पाँच जुलाई को रामविलास पासवान की जयंती मनाने वाले हैं। चिराग ने अपने आप को हनुमान कहा। जी हाँ, जीतन राम मांझी ने ऐसा कहा कि चिराग ने अपने आप को हनुमान और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भगवान राम कहा था, जिससे कुछ लोग भ्रमित हो गए थे, इसलिए उनका वोट प्रतिशत कुछ ज़्यादा बढ़ गया था। लेकिन नरेंद्र मोदी जी को राम कहना चिराग पासवान का छलावा था। मालूम हो कि लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन के दिन मांझी से मिलने तेजस्वी यादव उनके आवास गए थे, जीतन राम मांझी के आवास गए थे, जहां उनकी फोन पर लालू यादव से बातचीत हुई। इस घटना के बाद तेजस्वी यादव ने पिछले दिनों ही बिहार में सरकार गिराने वाला बयान भी दिया था। जी हां, और जब राघोपुर पहुंचे थे तेजस्वी यादव, उस वक्त तेजस्वी यादव ने ये बयान दिया था कि बिहार में दो से तीन महीने के अंदर सरकार गिर जाएगी। जी हां, और कयास लगाए भी जा रहे थे कि वी I P और जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा कहीं एन डी ए से अलग ना हो जाए। जिस तरह से जीतन राम मांझी से तेज प्रताप यादव मिलने पहुंचे थे, ऐसे में लोग कयास लगाने लगे थे कि बिहार में हो ना हो सरकार गिर जाएगी, लेकिन अब जीतन राम मांझी इस बात को सिरे से खारिज करते हैं। जीतन राम मांझी ने साफ कहा है कि एन डी ए की सरकार बिहार में पूरे पाँच साल तक चलेगी, यानी कि वी I P और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा कहीं नहीं जा रहा है। जी हाँ, तेजस्वी यादव के साथ बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।